हालो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो फूट्स फिटनेस आज है आपड़े बनावे शो कौन वड़ा के पच्छी लीली मक्काईना वड़ा तो बटेटा वड़ा तो तमें सौवर बनाविया हश्चे पणावा एकदम टेस्टी अने चट पटा लीली मक्काईना स्टफिंग साथे कौन वड़ा क्यारे नी बनाविया होई आवड़ा बुवच टेस्टी बने चे बना वामा एकदम सहला छे साथे वड़ा मा बिल्कुल तील ना भराई एनी सीक्रेट टीप हो तमने आ वीडियो मा जना विश्ट तो चालो भनाविए जोत्ताच खावानू मन धही जाई एवा कौन वड़ा रेसिपीगा में तो वीडियो न लाइक अन शेयर करवानू बिल्कुल ना भूलता तो हुवै सौथी पहला एकदम नवा स्वाध मा बटाका वड़ा थी पन टेस्टी कौन वड़ा बनाव मा वाटे अहिया में अडिक अपजेटला अथवा तो 2 मूट्टी साइज ना लीली मक्कायना दाना लीता छे अहिया में काची मकाईनास दानाली दा छे आमा आपड़े बैर्थी त्रण अथवा तमने जिवीती खास्टोवे एरीते लीला मर्चा उमेरी देशु साथे आपड़े चार्थी पांच कलेजेटलू लसनों मेरी देशु अने एकीच आदुनों टुकड़ उमेरी देईये औने बिलकुल पाणी उमेरी आवगर आने पीसी लेशु एकदम फाइन पेस्ट नाथी बनावानी आनी आपड़े अतकचरी पेस्ट तैयार करवानी छे तोहिया तमे जोही शको छो आरीते मकाईना मोशेर थीज एकदम अतकचरा एवा मकाईना दाना क्रश्ट थाई गया छे तो आ मकाईनी पेस्ट ने थोड़ी वार माटे साइट पर राखी देशु आने हवे वड़ा माटेनों बहार नू पड बनावानू छे एनू बैटर बनाविये अहिया वड़ाना बहार ना पडना बैटर माटे एक कप में चणानो लोट लीतो अनेमा एक टेबल स्पून चोखानो लोट उमेरी दीतो साथे आपड़े एक टीस्पून करता ओचु अत्वा स्वात प्रमाणे मीठु अने चप्टी जेटलो हलदर पाउडर उमेरी देशु कोरी सामगरीने पेल्ला आरीते मिक्स करी लेशु तो आउबधू कोरू मिक्स थाई जाई एटला आपड़ामा थोड़ थोड़ु करी पाणी उमेरता जेशु अने मीडियम घट चमची माथी नीचे पड़े एरीतनू बैटर बनावीशु चोड़ाना लोटनू बैटर बनावता समये पेल्ला थोड़ु पाणी उमेरी सारी रिते लोटने मिक्स करी देवानो अने पची बाकी नू पाणी उमेरी एकदम सरस बत्तू मिक्स करी लेवानू आ रीते तम्में बैटर तयार करो तो बैटर मा लोटना पल्कुल लम्स नहीं पड़े तो यह तम्में जो ही शक्यों चो मिडियुम घट एव मैं बैटर तयार करिव चे आपड़े जहू बटेटा वड़ा माटे बैटर बनाविए बिल्कुल एजी रित्नू बनावियुँँछे बैटर ने हुँ तम ना रिते चमची थी बताऊ तो तम जो चमची माथी इजीली नीचे पड़े अने चमची ने कोड करे ए रितनू में बैटर बनावियुँछे अटलू बेटर बनाव माटे मैं अईया अड़दा कप जितलू ज पाणीवा प्रेलू छे आरी ते बेटर तैयार करी थोड़ी वार माटे बेटर ने ठाकी रेस्ट आपी देशु जिननाती आपड़ा वड़ा एक दम सरस बंचे तो हवे चणाना लोटनू बेटर रेस्ट करे त्या सुधिमा आपड़े चट पटो टेस्टी मकाईनों मस्तालों बनाविये एना माटे पैन माँ एक टिबल स्पून तेल निमे धिरम करीली दू तेल गरम थाई एटल आपड़े अड़दी टीस्पून जेतलू जीरू औने एक टीस्पून जेतली वरियाड़ी उमे रिश्यू हलकु जीरू अने वरियाड़ी थाई एटल आपड़ामा बै मोटी चमचे जिटला सफेत तलू मेरी देश्यू सफेत तलनो नटी स्वाद आपड़ामा एक दम सरस लागसे हवे बद्दू सारी रिते मिक्स करी देश्यू बद्दू थोड़ू मिक्स थाई एटले एक चोथाई टीस्पून जेतलो हर्दर पावडर तेल माउमे रिश्यू जे न थी आपड़ा स्टफिंग नो कलर एक दम सरसावसे हर्दर पावडर मिक्स थाई जाई एटले तर तर तज आपड़े जे मक्काईनी पेस्ट तयार करी ने राखी छे एने उम्मेरी दैईए अने हवे मक्काईनी पेस्ट ने मिडियूम ग्यास नी फ्लेम पर सारी रिते वघर साथे मिक्स करी लेश्यू जो तमारी पासे नौन स्टिक कड़ाई हो इत्तो तमे ए जवापर जो एन ती तमारू स्टफिंग पैन मा बिलकुल चौंट से नई तो आरी ते बत्तु थोड़ू मिक्स थाई जै त्या सुधी आने थवा देश्यू तो आपड़ू मिश्रंड मा थोड़ू जे मक्काईनू पाणी अलग थैउ होई ए थोड़ू ड्राय था एपची आपडेमा मिठ्यू उमिर्वानू छे आड़ू टी स्पून करता ओच्छू अथ्वा स्वाद प्रमाणे मिठ्यू मिर्वानू जे एक मोटी चमची जितला काजू ना टुकड आने बैमोटी चमची जितले किसमिस होमे रिश्यू બે મોટી ચમ્ચી જેટલી કિસમીસો મે રીશ્ય તુજો તમારે કાજુ કિસમીસ આ વડામાં નાવં મેરવા હોય ત સવાદ આચ સ્ટફીંગમાં એકદં સરસ લાકશે અડધા લિંબુનો રસ ઉમેરી દેશુ જે આપણી મકાઈની મિઠાસને બેલેન્સ કરસે અને અડધા કબ જેટલા લિલા ધાણાઓ મેરી દેશુ અને બત્તી વસતુને સારી રીતે મેકસ કરવા માટે રાખી દેશુ અને સ્ટફીંને થંડુ કરવા માટે રાખી દેશુ તો લગબ ગઈયમે સ્ટફંને દસેક મ અને વડા ને વડા ને વડા ને વડા ને વડા ને વડા બનાવતા હોઈ તો આવાતનું ખાસ્તે બટેટા વડા નો જે માવો છે એના રીતે હાથમાલે એગદમ સારે રીતે પલા બાઇંડ કરવાનો અને પચી જેને ગોળશેપ આપપાનો જે આપડું બેટર તયાર થઈ જઈ પચી આપડેમાં વને ટીસ્પુન જીટલા અથ્વા એક ચપટી જિટલા કોકીંગ થોડા કોકીંગ સોડાવુ મેશોતો વડાનું પડ એક દમ સરસ બનશે સાથે વડામાં બિલ્કુલ તેલના ભરાઈ એનમાટે અને વડાનું પડ બહારથી થોડુ ક્રિસ્પીરે એનમાટે એનમાટે એક ચમચી જેટલુ ગરમ તેલું મેરી દેશું અને હવે 32 વસ્તુને સારે રીતે મેક્સ કરીલે એશું તો હીં આપણું વડાનું બેટર બેટર બ પચીજ આપણેમાં વડા ઉમેરવાના હમેશા તમે જીઆરે સમોસા કે બટેટા વડા તળતા હોય ત્યારે તમારે આખું વડુ ક્ય આખું સમોસુ ડુબે એટ્ટુ તેલ લેવાનું તોા રીતે મે થોડા વડા બેટરમાં ઉમેરી તો આરીતે આપડે એક્દમ સારી રીતે વડા ને બેટરથી કોડ કરતા જેઈ અને કડાઇમાં ઉમેરી દેશુ કડાઇમાં વડા ઉમેરીય પછી થોડા સાઇટ થાએ પછેની સાઇટને આરીતે ચેંજ કરી બધી બાજુતી સરસ ગોળં રંથા એત્યા સુદી તળઈ લેશું આ વડા ને તળાતા સાથી 8 મિનીટ એટલો સમઈ લાખ્શે થી રઈયું અને બુવજ તરસ આપડા વડા બન્યા છે તો જો તમને આ કોન વડાની રેસીપી ગમી હોય તો રેસીપી ને લાઇક અને શેર કરવાનું પેલકુલ ના ભોલતા ફરી મોલેસુ એકવી નવી ટેસ્ટી રેસીપી સાથે પ્યાં સોધી ટેસ્ટી વાચીં